अस्सलामुअलैकुम। आज मैं लेकर आई हूँ kofta curry बनाने की एकदम परफेक्ट रेसिपी। जब आप मेरे बताए हुए मेथड से बनाएंगे तो आपका भी कोफ्ता बिल्कुल इसी तरह से परफेक्ट बन करके तैयार होंगे। चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। यहाँ पर हमने आधा केजी बारीक कीमा लिया है। कीमा बिल्कुल फाइन होना चाहिए। आप इसे मिक्सी जार में अच्छे से ग्राइंड कर लीजिएगा। यहाँ पर हमें मिक्सी जार लेना है और इसमें हम आधा कप चना लेंगे, भुने हुए ये चने हैं। और अब हम इसमें एक टेबल स्पून नारियल का पाउडर डाल देंगे और एक टीस्पून पोस्ता दाना डालना है, यानी कि खसखस। और इसे हमें खूब अच्छे से बिल्कुल फाइन ग्राइंड कर लेना है। तो ये देखिए हमने इसका पाउडर बना लिया है। तो इसे हमें कीमा में डाल देना है। अगर आपके पास भुने हुए चना नहीं है तो इसकी जगह आप बेसन भी ले सकते हैं। नेक्स्ट हम इसी मिक्सी का जार में एक मुट्ठी हरा धनिया लेंगे और चार से पाँच हरी मिर्च। और यहाँ पर हमने एक मीडियम साइज का फ्राई किया हुआ प्याज लिया है। इसे हमें बिल्कुल दरदरा सा ग्राइंड कर लेना है। तो ये देखिए हमने इसे ग्राइंड कर लिया है। तो इस मिक्सचर को भी हमें कोफ्ते में ऐड कर देना है। तो इसे हमें कीमा में डाल देना है। अब हम इसमें नमक डालेंगे। तो हमने यहाँ पर वन एंड हाफ टी स्पून नमक डाला है और एक टीस्पून जीरा पाउडर और एक टीस्पून धनिया पाउडर और एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और एक टेबल स्पून भरकर हम यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और एक टीस्पून garam masala powder और एक टेबल स्पून हमें यहाँ पर घी या बटर डाल देना है। इन सारी चीज़ों को हमें खूब अच्छे से मिक्स कर लेना है। तकरीबन आपको तीन से चार मिनट लग जाएंगे इन सारी चीज़ों को खूब अच्छे से मिक्स करने में। हमें यहाँ पर खूब अच्छे से इस तरह मिक्स करना है कि सारे मसाले जो हैं कीमे में अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो अब हमें यहाँ पर कोफ्ते बनाना है। तो अपने हाथ को थोड़ा सा आप ऑयल से चिकना कर लीजिएगा और आप अपने हिसाब से छोटे या बड़े इस तरह से कोफ्ते बना लीजिए। बिल्कुल चिकना कोफ्ता बनाइएगा जिससे तेल में फ्राई करते वक्त ये टूटेंगे नहीं। तो अब हमें कोफ्तों को यहाँ पर फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पर हमने तकरीबन आधा कप तेल लिया था। तो इसी में हम ग्रेवी की तैयारी करेंगे। तो कोफ्तों को हमें हल्का गोल्डन होने तक के फ्राई कर लेना है। तो इस तरह से हमें उलट पुलट कर हल्का गोल्डन होने तक के इसे फ्राई कर लेना है। एक साइड तकरीबन दो मिनट लगेंगे आपको फ्राई करने में और दूसरी साइड भी आप इसे दो मिनट और फ्राई कर लीजिएगा। टोटल आपको तीन से चार मिनट फ्राई करने में लगेंगे। ये देखिए हल्का सा गोल्डन हो चुके हैं। तो अब हमें इसे निकाल लेना है। नेक्स्ट हम इसी तेल में कुछ मसाले डाल देंगे। यहाँ पर हमने एक तेज़पत्ता और तीन से चार छोटी इलायची और तीन से चार लौंग, आठ से दस काली मिर्च और थोड़ा सा हमें दालचीनी का टुकड़ा ले लेना है और इसे हमें तेल में हल्का सा सौते कर लेना है। इसके बाद हम इसमें दो टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और इसे हमें थोड़ी देर के लिए भून लेना है जिससे अदरक लहसुन का कच्चा स्मेल निकल जाए।
अब हम इसमें दो टेबलस्पून धनिया पाउडर और एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर और एक टीस्पून नमक डाल देंगे। और ग्रेवी में अच्छा कलर लाने के लिए हमने यहाँ पर एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है और थोड़ा सा हमने पानी डाल दिया है जिससे मसाले जो हैं जले नहीं। और यहाँ पर हमने दो से तीन मिनट के लिए मसालों को भून लिया है। तो अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ इस तरह से स्लाइसेज में कटे हुए आलू डाल देंगे और थोड़ा सा हमने यहाँ पर पानी डाल दिया है। तो इसे हमें तीन से चार मिनट के लिए खूब अच्छे से भून लेना है, जिससे आलू और मसाले जो हैं काफ़ी अच्छे से भून जाएं। अगर आप यहाँ पर आलू नहीं डालना चाहते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। जब तक आलू भून रहा है, हम यहाँ पर एक मिक्सी जार में एक मीडियम साइज़ का फ्राई किया हुआ प्याज लेंगे और इसमें हमें आधा कप दही डालकर इसका बिल्कुल फाइन सा पेस्ट बना लेना है। तो इसमें तकरीबन आप एक से दो टेबल स्पून पानी डालकर इसका पेस्ट बना लीजिएगा। तो ये देखिए यहाँ पर आलू और मसाले जो हैं काफ़ी अच्छे से भुन चुके हैं। तो हमने जो दही और प्याज का पेस्ट बनाया था इसमें हमें डाल देना है और एक बार हमें इसे मिक्स कर देते हैं। ये देखिए आप देख सकते हैं कि मसाला का कलर जो है कितना अच्छा लग रहा है। तो अब हमें इसमें ग्रेवी की तैयारी कर लेना है। तो हमने मिक्सी जार को ही खंगाल कर थोड़ा सा पानी डाल दिया है और अलग से हमने एक कप इसमें और पानी डाला है। तो इसे हमें ढककर एक उबाल आने देना है। तो ये देखिए यहाँ पर ग्रेवी में एक उबाल आ गया है। तो अब हमें इसमें कोफ्ते को डाल देना है जो हमने फ्राई करके रखा था। आप देख सकते हैं कि कोफ्ते एकदम परफेक्ट बने हैं, बिल्कुल भी फ्राई करते वक्त तेल में टूटे नहीं हैं। तो यहाँ पर हमने सारे कोफ्ते को डाल दिया है। तो अब हमें इसे ढक देना है और गैस के फ्लेम को लो टू मीडियम करके तकरीबन 10 से 12 मिनट के लिए हमें इसे पका लेना है, जब तक कि कोफ्ते जो हैं अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं। तो हमने एक साइड इसे पाँच से छः मिनट के लिए पकाया था और दूसरी साइड भी हमें इसे पलट कर पाँच से छः मिनट के लिए और पका लेना है। तो हमने सारे कोफ्तों को पलट दिया है। तो फिर से हम इसे लीड से कवर कर देते हैं और पाँच से छः मिनट के लिए हम इसे और पका लेंगे। तो टोटल हमने कोफ्ते को 10 से 12 मिनट के लिए पकाया है। यहाँ पर आलू और कोफ्ते जो हैं काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। यहाँ पर आप ग्रेवी की कंसिस्टेंसी अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो हमने यहाँ पर हाफ टी स्पून garam masala powder डाल दिया है और थोड़ा सा हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और साथ में तीन से चार हरी मिर्च डाल देना है और इसे भी हम मिक्स कर देते हैं। उसके बाद हमें इसे लिड से कवर करके दो मिनट के लिए और पका लेना है।
यहाँ पर आपने देखा कि कोफ्ते जो हैं एकदम परफेक्ट बने हैं। ना तो ये तेल में फ्राई करते वक्त टूटे हैं और ना ही ये ग्रेवी में। तो अब हम इसे खाने के लिए सर्व कर लेते हैं। ये देखिए, आप कोफ्ते का टेक्सचर देख सकते हैं, एकदम सॉफ्ट बने हैं, अंदर से ये काफ़ी जूसी हैं। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा इस मेथड से, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही सॉफ्ट कोफ्ते बनते हैं, बिल्कुल भी तेल में टूटेंगे नहीं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you for watching my video. अल्लाह हाफिज़।